Hello everyone, welcome to my channel. जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को अपरा एकादशी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज मेरे पास दही नहीं था तो मैंने जो है वो आज ठाकुर जी को दूध से स्नान करवा दिया है। तो थोड़ा सा ही दूध का मैंने यूज़ किया है, क्योंकि क्या होता है कि प्लांट उतने ज़्यादा भी नहीं है मेरे पास, और प्लांट में ही जो है वो मैं इनका जो भी जल होता है, दूध होता है, दही होता है, वो मैं प्लांट में ही डाल देती हूँ। तो इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा यूज़ करती हूँ जिससे मैं प्लांट में डाल सकूँ, वरना क्या होता है कि पैरों में आता है और वो सब अच्छा नहीं होता। इसलिए मैं थोड़ा सा ही जो है वो दूध का इस्तेमाल की हूँ। और बस आज जो है वो स्नान करवा रहे हैं तीनों लोगों को और करेंगे ऑरेंज कलर का ड्रेस में श्रृंगार। आज है थर्सडे, लेकिन मैं ऑरेंज कलर का ड्रेस में श्रृंगार कर रही हूँ क्योंकि एकादशी वाले दिन मैं अक्सर मतलब कलर के अकॉर्डिंग श्रृंगार नहीं करती हूँ, मतलब दिन के अकॉर्डिंग कलर नहीं चूज़ करती हूँ। उस दिन जैसा मेरा दिल करता है या कह लीजिए जैसा ठाकुर जी चाहते हैं मैं वैसा श्रृंगार करती हूँ, मतलब कलर के ऊपर नहीं जाती हूँ। तो आज मेरा मन था कि ऑरेंज कलर का ड्रेस में श्रृंगार करूँ, तो आज मैं वैसा ही श्रृंगार करने वाली हूँ। और आज आपको मैं केशव की एक बहुत ही सुंदर सी लीला बताती हूँ। अभी तो मैंने देखिए श्रृंगार कर दिया है तो मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो क्या था कि मैंने इनको आज जो पग बनाई थी, बहुत सुंदर सी इनकी पग बनी थी, जो कि मुझे देख के काफ़ी अच्छी लग रही थी कि बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आई है और वो सब देखने से बहुत सुंदर लग रही है। तो मतलब उसके ऊपर ना मेरा समझ नहीं आ रहा था कि क्या डेकोरेशन करूँ, क्या इस पर एक्सेसरीज़ लगाऊँ, क्या करूँ। तो मैंने एक ग्रीन कलर का हार जो है नेक पीस इनका, वो पग पे लगाया। आगे आप लोगों को दिखाऊँगी भी मैं। तो वो मैंने लगाया तो उससे ना वो है बहुत सुंदर, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि ये लगाने के बाद जो है वो पग जो मैंने बनाई है वो पूरी कवर हो जा रही है और कैसी पग बनी है वो बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। पग का डिज़ाइन जो है वो पूरा छुप गया। तो मेरे दिमाग में आया कि इसको हटा देती हूँ। तो क्या हुआ कि मैंने उसका एक जैसे ही सेफ्टी पिन निकाला और पूरी माला जो है वो नई की नई, मोती सारे बिखर गए, पूरी माला एकदम टूट गई। भगवान जाने क्या हुआ, पर पूरी माला टूट गई जबकि बिल्कुल अच्छी थी। तो मुझे लगा शायद या तो केशव पहनना नहीं चाहते थे या उतरवाना नहीं चाहते थे, कुछ तो था। पर बिल्कुल एकदम नई माला है। मैंने आप लोगों के साथ आई थिंक होली पे श्रृंगार में शेयर किया होगा या नवरात्रि पे, किसी एक में। तब मैंने वो माला जो है वो ख़रीदी थी, आप लोगों को याद भी होगा। हरे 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 रंग की माला थी, बड़े बड़े मोतियों की, और एक पेंडेंट था उसमें। तो बिल्कुल नई माला थी, कहीं से कोई उसमें टूटने की कोई संभावना नहीं थी। और पूरी माला के मोती जो है वो पूरे में बिखर गए और माला जो है वो टूट गई। मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी आगे। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है, अब कुछ चीज़ें होती हैं ना कि हमें खुद ही उनका एहसास मतलब भगवान दिला देते हैं। अब मुंह से तो नहीं बोलेंगे, मुंह से अगर भगवान जी बोलने लगे तो हम लोग तो भाई डर के मारे शायद भाग ही जाएंगे, है ना।
तो कुछ चीज़ें ऐसा एहसास हो जाता है कि हाँ शायद इसलिए हुआ हो, या हम लोग अपने मन से ही कह लो लगा लेते हैं। अभी एक दिन क्या हुआ कि परसों की ही बात है शायद, तो मेरे दिमाग में ये आया कि काफ़ी टाइम से केशव जो है वो मुझे सपने में नहीं दिखे, पता नहीं क्या हो गया है, शायद अब मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रही हूँ इन पे, क्योंकि देखिए मैंने दूसरा चैनल भी अपना जो है वो खोला है, तो उसका भी काम रहता है, उसकी भी वीडियो शूट करनी रहती हैं। फिर मेरे दो दो इंस्टाग्राम चैनल भी हैं, इंस्टाग्राम पेज भी हैं, तो उनके लिए भी मुझे वीडियो सोचना पड़ता है, और फिर घर का भी काम सारा मैं खुद ही करती हूँ, कोई मेरे यहाँ मेड वगैरह नहीं है, तो थक भी जाती हूँ और वीडियो का काम भी बहुत हो जाता है, एडिटिंग में ही कभी-कभी चार-चार घंटे लग जाते हैं। तो होता है ना कि मैं उतना ज़्यादा जो है वो हर चीज़ पे आप पूरा फोकस नहीं कर पाते हो। तो मेरे मन में ऐसे ही आया कि शायद मैं केशव पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रही हूँ और इनको अपने साथ ले जाकर ड्राइंग रूम में नहीं बिठाती हूँ और वो सब। तो क्योंकि एक आध बार क्या हुआ कि मेरे ना पेट का, आप लोगों को पता होगा कि नहीं पता नहीं, वो नाभ हट जाती है, तो मेरे वो केशव को उठाने में एक आध बार अभी जल्दी में उठ गई, तो मैं इनको बहुत ज़्यादा नहीं उठा के इधर उधर करती हूँ, सिर्फ सुलाती हूँ और उठाते तो मेरे हस्बैंड हैं, तो ऐसा। तो परसों ही मैंने सोचा था और उसी रात में ये मेरे सपने में आ गए कि कुछ तो मुझे दिख रहा था कि मैं इनको अपने घर से लेके और यहाँ मुंबई आ रही हूँ और मेरी फ़्लाइट छूटने वाली है, पता नहीं क्या क्या। तो सुबह उठी जब तो मुझे लगा अरे यार, मतलब मैं मैंने जो इनको बोला था कि अरे सपने में नहीं आ रहे हो, दिख नहीं रहे हो, क्या बात, और सेम डे ही सपने में आ गए। तो भगवान को जिस तरीके से हमारी भावनाओं को सुनते हैं और मतलब उन्हें भी लगता है कि हाँ हम सच्चे मन से उन्हें याद कर रहे हैं, तो वो उसी तरीके से कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से अपने होने का एहसास हमें करवा ही देते हैं, अगर आप दिल से उनकी सेवा करते हैं तो। कुछ लोग कहते हैं कि हमें भगवान सपने में नहीं दिखते हैं, कुछ लोग को रोज़ सपने में दिखते हैं। तो मैंने एक अनि अनिरुद्धाचार्य जी, शायद मैं सही नाम ले रही हूँ उनका, वो मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। उनका सत्संग में कभी-कभी ऐसे रात में जैसे लेटी होती हूँ तो ऐसे हेडफोन लगा के कुछ-कुछ चीज़ें उनकी सुनती हूँ। वैसे मैं किसी का ऐसे सत्संग सुनती नहीं हूँ, पर उनका सत्संग मुझे थोड़ा सा अच्छा लगता है। तो उन्होंने एक बार अपने एक सत्संग में बोला था कि कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसको रोज़ भगवान सपने में दिखें या रोज़ उसके साथ लीला करें। अगर प्रभु आपको सपने में दिख रहे हैं ना, तो आप समझिए कि उन्होंने आपकी भक्ति को स्वीकार कर लिया है, जो भी आप उनकी सेवा कर रहे हैं उसे स्वीकार कर लिया है। तो यहाँ मैं आपको ये इयररिंग्स दिखा रही हूँ कि आप कैसे डबल तरीके से इयररिंग्स जो है वो पहना सकते हैं। ये मेरे पास लंबे हैंगिंग वाले इयररिंग हैं, इनमें मैं कोई भी जो भी मैंने नेक पीस पहनाया होता है, अगर उसके इयररिंग्स छोटे होते हैं तो इसमें डाल के ऐसे पहना देती हूँ तो मैचिंग का लगता है।
तो क्या है कि मतलब भगवान जो है वो हमेशा आपको सपने में दिखे ना, वो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और जिसको दिख जाते हैं उसके लिए वो बहुत बड़ी बात होती है, वही उस चीज़ को समझ सकता है जो भगवान की दिल से सेवा करता है। तो मेरे साथ काफ़ी बार ऐसा हुआ जो मैंने फ़ील किया। ये वाला जो नेक पीस है यही मैं आपको बता रही हूँ, आप लोग भी देखिएगा, ये बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है लगने के बाद। और यहाँ से मैंने जो है वो इसको उतारा और ये एकदम देखिए अब बिल्कुल सही था, पता नहीं कैसे ये देखो पूरी इसकी टूट गया, <laughs> तो कुछ ऐसा सा हुआ था। तो बस जो है मैं यही कहना चाहती हूँ कि जो भी सेवा करें वो पूरे दिल से पूरे भाव से करें। और जो लोग बोलते हैं कि भगवान मेरे सपने में नहीं आ रहे हैं, तो अगर आप दिल से सेवा कर रहे हैं ना तो ज़रूर वो आपके सपने में कभी ना कभी आएंगे। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, पर आएंगे ज़रूर। तो मेरे सपने में तो कई बार आ चुके हैं, मुझे माँ भी बोला है, इवन जन्माष्टमी वाले दिन मुझे माँ बोला है। मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात थी और मुझे नहीं लगता इससे अच्छा कुछ होगा मेरे लिए। तो काफ़ी बार मुझे एहसास कराया है। एक बार जब शुरू में केशव आए थे तो बहुत सुंदर एहसास था, कभी फुर्सत में आप लोगों को बताऊंगी मैं। तो श्रृंगार हो चुका है और आज मैंने आप लोगों को कोई भजन नहीं सुनाया है क्योंकि मैं थोड़ा सा ऐसे भाव में हो गई और बातें करने लगी। तो श्रृंगार यहीं कंप्लीट होता है। और आप लोगों ने अगर मेरे दूसरे वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। उसका नाम है मिक्स्ड मैजिक विद शालिनी। तो मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, प्लीज़ उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरी डेली लाइफ देखिए और इन्जॉय कीजिए। मैं उस पर बहुत सारी चीज़ें जो है वो डालती रहती हूँ, तो आप लोग ब्लॉग वगैरह मैं उस पर अपलोड करती रहती हूँ, तो प्लीज़ उसको भी बहुत ज़्यादा प्यार दीजिए। और नया चैनल है तो थोड़े से आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। और इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम हैंडल है शालिनी शुक्ला सानी, जहाँ मैं केशव की बहुत प्यारी प्यारी रील्स जो है वो अपलोड करती हूँ। और एक छोटे से भक्त हैं अनमोल, जिन्होंने बोला था केशव के सामने मैं उनका नाम लूँ, तो अनमोल की तरफ से केशव को, लड्डू को, माधव को राधे राधे। आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। भोग में मैंने बनाया था सूजी का हलवा। तो बस सबका श्रृंगार हो चुका है। माधव के इयरिंग्स बहुत सुंदर लग रहे हैं आज। तो मिलती हूँ आपको एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। सब लोग अपना ख्याल रखें और दिल से प्रभु की भक्ति करें, जैसे कि मैंने आज आप लोगों को बताया है। कुछ गलत बोला है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। मिलती हूँ एक अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।